Hello students, welcome to this video. आज के इस वीडियो में हम Contraceptive Methods के बारे में पढ़ेंगे कि अलग-अलग Contraceptive Methods कौन से होते हैं। इससे पीछे के वीडियो में हमने पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन के बारे में जाना, जिसके अंदर हमने आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव के प्रॉपर्टीज़ को भी जाना था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो मेथड है वो है नेचुरल मेथड। कि नेचुरल मेथड जिसके अंदर हम कोई भी मेडिसिन, कोई भी पिल, कोई भी डिवाइस यूज नहीं करते हैं, उससे कैसे हम प्रेगनेंसी को रोक सकते हैं। देखिए, natural method works on the principle of avoiding chances of ovum and sperm meeting. तो ये किस मेथड के ऊपर बेस है कि स्पर्म और ओवम यानी मेल और फीमेल गैमेट की मीटिंग को ही रोकना है। जब वो मीट नहीं करेंगे तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो जाइगोट एम्ब्रियो नहीं बनेगा और ना ही प्रेगनेंसी होगी। तो सबसे पहला है नेचुरल मेथड के अंदर periodic abstinence is one such method in which the couple avoid और abstain from the coitus from day ten to seventeen of menstrual cycle when ovulation could be expected. जब हमने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा था तो वहाँ जाना था कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर approximate middle of the menstrual cycle यानी फोर्टीन्थ डे के ऊपर जब एलएच हार्मोन यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन मैक्सिमम हो जाता है तो उस समय ओवुलेशन होता है। ओवुलेशन क्या होता है कि ओवरी से जो सेकेंडरी oocyte या हम कहेंगे ओवम का बाहर निकलना और वहाँ से उसका फेलोपियन ट्यूब के अंदर एंटर हो जाना। तो ये जो फेलोपियन ट्यूब के अंदर ये ओवरी से निकल कर जो एग है वो फेलोपियन ट्यूब के अंदर आ जाता है, यानी ओवरी की वॉल को रप्चर करके और जो एग जो कि सेकेंडरी oocyte की फॉर्म में है या हम कहेंगे ओवम, वो फेलोपियन ट्यूब में आ जाता है। और इस समय यदि स्पर्म भी यूट्रस के अंदर पहुंच जाता है तो वहाँ पर मैक्सिमम चांसेस होते हैं स्पर्म और ओवम की मीटिंग के। तो ये मेथड किसके ऊपर बेस है? पीरियोडिक एब्स्टिनेंस के। भाई मेंस्ट्रुअल साइकिल के टेन टू सेवनटीन्थ डे के दौरान सेक्सुअल एक्ट ना किया जाए, क्योंकि उसी दौरान ही मैक्सिमम चांसेस होते हैं स्पर्म और एग की मीटिंग के। As chances of fertilization are very high during this period, it is called fertile period. तो मेंस्ट्रुअल साइकिल का टेन टू सेवनटीन्थ डे जो है वो फर्टाइल पीरियड कहा जाता है, क्योंकि इस दौरान मैक्सिमम चांसेस होते हैं प्रेगनेंसी के। इसीलिए इस दौरान यदि सेक्सुअल एक्ट ना किया जाए तो प्रेगनेंसी होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। Therefore by abstaining from coitus during this period conception could be prevented. तो इससे प्रेगनेंसी को रोक सकते हैं। नेचुरल के अंदर अगला मेथड है आपका विड्रोल।
और coitus interruptus is another method in which male partner withdraws his penis from the vagina just before ejaculation so as to avoid insemination. तो इनसेमिनेशन क्या होता है कि भाई जो मेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है यानी पेनिस है वो अपना इजैकुलेशन फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर इजैकुलेट करता है थ्रू the vagina. तो अब ये प्रोसेस किसके ऊपर बेस है, विड्रॉल और कोइटस इंटरप्टस इसके ऊपर है कि जब इजैकुलेशन होने वाला होता है यानी एक्सटर्नल जेनाइटेलिया से सीमन या स्पर्म बाहर निकलने वाला होता है, उस समय वो पेनिस को हटा लिया जाता है वजाइना से, यानी फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक से हटा लिया जाता है, और जिसके कारण वो इजैकुलेटेड स्पर्म जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर एंटर ना हो सके। तो इसको हम कहते हैं कोइटस इंटरप्टस या विड्रॉल मेथड। तीसरा मेथड देखिए नेचुरल मेथड के अंदर लैक्टेशनल एमनियोरिया यानी absence of menstruation. Lactational amenorrhoea का मतलब क्या है कि जब पार्चुरेशन होता है यानी डिलीवरी होती है उसके बाद लैक्टेशन स्टार्ट हो जाती है यानी ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट हो जाती है, और जब तक लैक्टेशन चलती है तब तक मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं आती। तो जब साइकिल ही नहीं आती तो मतलब एग ही नहीं आ रहा है तो प्रेगनेंसी के जीरो चांस होते हैं। तो इस पीरियड को भी यूज किया जाता है। देखिए lactational amenorrhoea, absence of menstruation method is based on the fact that ovulation and therefore the cycle do not occur during the period of intense lactation following parturition. Parturition के बाद जब लैक्टेशन चलती है तो उस दौरान ओवुलेशन नहीं होता है यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं होती है। Therefore as long as mother breastfeeds the child fully chances of conception are almost nil, यानी इस दौरान प्रेगनेंसी के चांसेस बिल्कुल नील होते हैं। However this method has been reported to be effective only up to period of six months following parturition. Delivery के बाद, पार्चुरेशन के बाद छः महीने तक ही ये मेथड इफेक्टिव होता है, उसके बाद फिर से ओवुलेशन और साइकिल स्टार्ट हो जाती है। As no medicine और devices are used in natural methods, side effects are almost nil. Chances of failure though of this method are also high. तो नेचुरल मेथड के अंदर साइड इफ़ेक्ट्स तो बिल्कुल कम होते हैं क्योंकि हम बाहर से कुछ यूज ही नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसके फेलियर होने के चांसेस भी हाई होते हैं, यानी प्रेगनेंसी इस केस में हो सकती है, फेलियर के ज़्यादा चांस हैं। नेचुरल मेथड के बाद अगला कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है जिसको हम कहते हैं बैरियर मेथड। बैरियर मतलब रुकावट। तो रुकावट किस चीज़ में लानी है? स्पर्म और जो एग है यानी मेल और फीमेल गैमेट को फिजिकली मीट करने से बचाना है, उसकी मीटिंग को रोकना है, तो उसके लिए कोई ना कोई बैरियर बीच में लगा दिया जाता है। जैसे कि Ovum and sperms are prevented from physically meeting with the help of barriers. तो फिजिकल मीटिंग रोकी जाती है एग और स्पर्म की बैरियर की हेल्प से। Such methods are available for both male and females. तो जो बैरियर मेथड है वो मेल और फीमेल दोनों यूज कर सकते हैं। Condoms are barrier made of thin rubber या latex sheath that are use to cover the penis in male और vagina and cervix in female. तो बैरियर किस चीज़ का बना होता है? तो कॉन्डम्स होते हैं जो कि रबर या फिर थिन लेटेक्स शीथ के बने होते हैं और उसको मेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया यानी पेनिस को कवर करने के लिए यूज किया जाता है, या फीमेल के केस में वजाइना या सर्विक्स को इसको कवर किया जाता है, बैरियर लगाया जाता है। Just before coitus so that the ejaculated semen would not enter into female reproductive tract. Sexual act से पहले इसको यूज किया जाता है और इसलिए यूज किया जाता है ताकि जो सीमन है इजैकुलेशन के बाद सीमन जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में एंटर ना कर सके। दिस कैन प्रिवेंट कॉन्सेप्शन, तो इससे प्रेगनेंसी नहीं होती है। Nirodh is a popular brand of condom for male. Nirodh एक पॉपुलर ब्रांड है मेल कॉन्डम के लिए। Use of condoms has increased in recent years due to additional benefits of protecting the user from contracting S T Is and AIDS. तो आजकल इसका मेथड, इस मेथड का यूज ज़्यादा बढ़ गया है क्योंकि ये एडिशनल इसके बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि ये डिजीज जो स्प्रेड होती हैं सेक्सुअल एक्ट के कारण, एड्स हो गया, एसटीडीज हो गए, उनको भी रोकता है, यानी ये इन्फेक्शन को रोकता है। Both male and female condoms are disposable. इसके बेनिफिट्स हो जाएंगे कि क्या होते हैं, तो डिस्पोजेबल होते हैं। कैन बी सेल्फ इंसर्टेड, जो यूज़र फ्रेंडली होता है, वो जो यूज़र जो होता है वो सेल्फ ही इंसर्ट कर सकता है। And thereby give privacy to the user, और इसके कारण प्राइवेसी भी यूज़र को मिल जाती है। इसके साथ साथ अलग बैरियर मेथड और भी है तो होते हैं, जैसे कि पहला आपको कॉन्डम के बारे में बताया, इसके बाद diaphragms, cervical caps and vaults, ये तीन अलग बैरियर और यूज किए जाते हैं जो कि रबड़ के ही बने होते हैं। Are also barriers made of rubber that are inserted into female reproductive tract to cover cervix during coitus. तो ये जो तीनों हैं वो सिर्फ फीमेल के लिए हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर इंसर्ट किए जाते हैं सर्विक्स को कवर करने के लिए। They prevent conception by blocking the entry of sperms through the cervix. तो वो कैसे रोकते हैं? स्पर्म की एंट्री को रोकते हैं सर्विक्स के अंदर। दे आर रीयूजेबल, तो वो रीयूजेबल हैं। Spermicidal creams, jellies and foams are usually used along with these barriers to increase their contraceptive efficiency. तो इनके साथ साथ, बैरियर के साथ साथ कुछ क्रीम और जेलीज भी आती है मार्केट में, जिसको हम स्पर्मिसिडल जेलीज या स्पर्मिसिडल क्रीम कहते हैं। स्पर्मिसिडल मतलब जो स्पर्म को किल कर सकता है, उसको भी इनके बैरियर मेथड्स के साथ यूज किया जाता है इसके एफिशिएंसी को इंक्रीज करने के लिए। तो ये था दूसरा मेथड, बैरियर मेथड। अगला देखिए इंट्रायूट्राइन डिवाइस। नाम से ही लग रहा है इंट्रायूट्राइन, यूट्रस के अंदर कोई डिवाइस इंसर्ट किया जाता है। Another effective and popular method is the use of intrauterine devices, IUDs हम बोलते हैं। These device are inserted by doctors और expert nurse in uterus through vagina. तो इसको यूट्रस के अंदर नर्स या डॉक्टर के द्वारा इंसर्ट किया जाता है। These intrauterine devices are presently available और नॉन मेडिकेटेड आईयूडीज। तो इसकी बहुत सारी कैटेगरीज हैं, कुछ नॉन मेडिकेटेड होती हैं, कुछ कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज होती हैं, कुछ हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज होती हैं। तो कोई ऐसा डिवाइस है जो कि कोई ना कोई कंपोनेंट को या केमिकल को रिलीज करेगा। तो सबसे पहला है नॉन मीडिएटेड आईयूडीज का एग्जांपल है Lippes loop. Copper releasing IUDs के अंदर आते हैं कॉपर टी, कॉपर सेवन और मल्टी लोड थ्री सेवेंटी फाइव। आपको याद रखना है ये चीज़ें, copper T, copper seven, multi load three seventy five. उसके बाद हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज होती हैं जैसे कि प्रोजेस्ट्रेट एल एन जी ट्वेंटी। तो नाम से ही लग रहा है जैसे आईयूडीज इंक्रीज क्या करती हैं, IUDs increase phagocytosis of sperm within the uterus and copper ion released suppress sperm motility and fertilizing capacity of sperm. तो आईयूडीज करती क्या है, तो ये फैगोसाइटोसिस यानी स्पर्म की किलिंग को बढ़ा देती है। फैगोसाइटोसिस क्या होता है कि भी सेल का एनगल्फ करना। तो ये स्पर्म जो सेल्स हैं उसकी फैगोसाइटोसिस यानी उसकी किलिंग को बढ़ा देंगे यूट्रस के अंदर। और यहाँ पर जो कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज हैं वो क्या करती हैं, जो कॉपर जो होता है वो स्पर्म की मोटिलिटी को कम कर देता है, साथ में उसकी फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी को भी स्पर्म करता है। और जो हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज हैं वो क्या करती हैं, make the uterus unsuitable for implantation and cervix hostile to sperm. जो यूट्रस जो होता है उसको अनसूटेबल बना देती है इम्प्लांटेशन के लिए, इम्प्लांट नहीं हो पाएगा। अगर जाइगोट बन भी गया, एम्ब्रियो बन भी गया, उसके बाद वो इम्प्लांट नहीं हो पाएगा। IUDs are ideal contraceptive for females who want to delay pregnancy और स्पेस चिल्ड्रन। तो ऐसी फीमेल के लिए आइडियल होता है जो कि प्रेगनेंसी को डिले करना चाहती हैं। It is one of the most widely accepted method of contraception in India, most widely accepted है। अगला देखिए ओरल पिल्स होती हैं।
Oral administration of small doses of either progesterones और progestro progestogen estrogen combination is another contraceptive method by the females. तो पिल्स के अंदर होता क्या है, तो उसके अंदर हार्मोन्स होते हैं, या तो प्रोजेस्ट्रॉन रहेगा या प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन रहेगा। तो हार्मोन से क्या होता है, हार्मोन इम्बैलेंस हो जाएगा बॉडी के अंदर। अगर हम बाहर से एक्टोपिक हार्मोन लेंगे तो हार्मोनल इम्बैलेंस होगा, जिसके कारण जो साइकिल इरेगुलर हो जाएगी, साइकिल के अंदर जो एग बनेगा वो पूरा अच्छे से नहीं बन पाएगा। They are used in the form of tablets, tablets की फॉर्म में यूज किया जाता है and hence be popular called as pills. तो जैसे कि आपने ऐड देखा होगा आई पिल्स आती है करके, तो pills have to be taken daily for a period of 21 days, starting preferably with the first 5 days of menstrual cycle. तो ये 21 डेज तक खानी होती हैं और स्टार्ट कहाँ से होती हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल के फिफ्थ टू सिक्स डे से लेना स्टार्ट करना चाहिए। After gap of 7 days during menstruation it has to be repeated in the same pattern till the female desires to prevent conception. तो हर एक साइकिल के अंदर ऐसे ही रिपीट करना है, सिर्फ जब मेंस्ट्रुएशन होगी यानी जब ब्लीडिंग होगी उस दौरान ही नहीं करना है, उसके बाद फिर से अगली साइकिल स्टार्ट होगी तो उस वहाँ से फिर से आपको ये आई पिल्स का जो यूज है वो स्टार्ट करना पड़ेगा जब तक कि प्रेगनेंसी को रोकना है। They inhibit ovulation and implantation as well as alter the quality of cervical mucus to prevent retard of entry of sperm. Way of action क्या है इसका, तो ये इनहिबिट करते हैं, ओवुलेशन को नहीं होने देते, इम्प्लांटेशन को नहीं होने देते। क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि अंदर हार्मोन्स की गड़बड़ी कर दी, हार्मोन्स का जो ऑप्टिमम लेवल होना चाहिए वो नहीं होता है, जिसके कारण ओवुलेशन और इम्प्लांटेशन नहीं हो पाता। और जो सर्विकल म्यूकस जो है, जो सर्विक्स के अंदर म्यूकस रिलीज होता है वो भी जो स्पर्म्स की एंट्री को रोकने का काम करता है। Pills are very effective with lesser side effects. तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं, तो वेरी इफेक्टिव होती हैं, लेसर साइड इफेक्ट्स होते हैं और accepted by females, well accepted, बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट की जाते हैं फीमेल्स के द्वारा। तो एक ब्रांड है सहेली करके, the new oral contraceptive for females contain non steroidal preparation. तो इसके अंदर सहेली जो ब्रांड है इसके अंदर नॉन स्टीरोइडल प्रिपरेशन आती हैं पिल्स के। It is once a week pill with very few side effect and high contraceptive value. तो इसको, ये जो सहेली है इसको आपको वंस ए वीक, वीक में एक ही पिल खानी होती है और जिसके बहुत ज़्यादा कम साइड इफ़ेक्ट हैं और इसकी कॉन्ट्रासेप्टिव वैल्यू बहुत ज़्यादा है, यानी इसको प्रेगनेंसी को रोकने की एबिलिटी बहुत ज़्यादा है।
अब लास्ट जो मेथड है वो आएगा आपका सर्जिकल मेथड। देखिए प्रोजेस्ट progestogens along with combination with estrogen can also be make use by females as injection और implants। अगला जो मेथड है अभी सर्जिकल से पहले कि भी इंजेक्शन और इम्प्लांट, कि भी इंजेक्शन लगवा ले या फिर किसी भी डिवाइस को इम्प्लांट करवा लें। तो इसकी इंजेक्शंस के अंदर क्या होता है, तो वही हार्मोनल कॉम्बिनेशंस है जो कि पिल्स के अंदर मिलते हैं। Their mode of action is similar to that of pills and their effective periods are much longer. तो काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्रोजेस्ट प्रोजेस्टोजन और प्रोजेस्टोजन एस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन और IUDs within 72 hours of coitus have been found to be very effective as emergency contraceptive as they could be used to avoid possible pregnancy due to rape or casual unprotected intercourse. तो क्या होता है कि भाई रेप के केस में यदि आपको प्रेगनेंसी रोकनी है तो उस केस में प्रोजेस्ट्रॉन ये जो कॉम्बिनेशन है या तो आई पिल्स का जिसके अंदर हार्मोन्स का कॉम्बिनेशन है, IUDs within 72 hours, 72 hours के अंदर अंदर जो सेक्सुअल एक्ट के 72 आवर्स के अंदर अंदर इसको यूज करना है आईयूडीज को या फिर प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन की कॉम्बिनेशंस को, जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड के लिए। अब जो लास्ट मेथड है वो है सर्जिकल मेथड। देखिए डायग्राम से बहुत ही साफ साफ समझ में आएगा आपको। Surgical method also called sterilization, sterilization भी बोलते हैं इसको, are generally advise for male और female partner as terminal method to prevent any more. तो इसका मतलब क्या है, जब बिल्कुल भी प्रेगनेंसी नहीं चाहिए लाइफ टाइम के लिए, ये क्या है, परमानेंट टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी है, परमानेंट हो जाएगा। देखिए इसके अंदर दो मेथड होते हैं, आप आगे पढ़ेंगे तो एक वैसेक्टोमी है, वैसेक्टोमी मेल के केस में होती है। वैसेक्टोमी के अंदर वैसेक्टोमी से वास डिफरेंस ये वर्ड आया है वैसेक्टोमी, जो टेस्टिस से जो ट्यूब निकलती है उसको हम वैस डिफरेंस कहते हैं। तो ये सर्जिकल मेथड है, सर्जरी के अंदर क्या किया जाता है, जो वैस डिफरेंस इसको कट करके और बांध दिया जाता है ताकि अब टेस्टिस से स्पर्म तो आएंगे लेकिन वो इसके आगे नहीं जा पाएंगे, उसकी एंट्री रोक दी गई है, ब्लॉक कर दी गई है। तो इजैकुलेशन होगा भी तो उसमें सिर्फ जो ग्लैंड्स की सिक्रीशन है वही होगी, मेल गैमेट यानी स्पर्म नहीं होगा। अब देखिए ट्यूबेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी कहाँ से वर्ड आया है आपका, फेलोपियन ट्यूब से।
फेलोपियन ट्यूब से आया है, देखिए फेलोपियन ट्यूब को टाई कर दिया जाता है, उसके बाद कट कर, कट करके टाई कर दिया जाता है। तो एग तो निकलेगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल भी होगी, लेकिन वो एग यहाँ तक आने के बाद आगे नहीं जा पाएगा, तो यूट्रस तक नहीं जा पाएगा। तो ये हैं आपके दो सर्जिकल मेथड। कर, करते कब हैं? जब परमानेंट टर्मिनेशन करना हो। Surgical method, surgical invention intervention blocks gametes transport and thereby prevention conception. तो गैमेट की ट्रांसपोर्ट को ही रोक देते हैं। Sterilization procedure in the male is called vasectomy and that in female is called tubectomy. In vasectomy, a small part of the vas deferens is removed or tied up though a small incision on the scrotum. तो स्क्रोटम के ऊपर एक स्मॉल इंसिजन किया जाता है, कट करके सर्जरी की जाती है और उससे क्या किया जाता है, वेस डिफरेंस को कट करके और टाई कर दिया जाता है। और ट्यूबेक्टोमी के अंदर फेलोपियन ट्यूब से याद रखना है, tube, a small part of fallopian tube is removed और टाइड अप दो स्मॉल इंसिजन इन एब्डोमेन और थ्रू वजाइना। तो एब्डोमेन के ऊपर थोड़ा सा इंसिजन लगता है, कट लगता है, उसके बाद ये सर्जरी से कर दिया जाता है। These techniques are highly effective but their reversibility is very poor. बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं लेकिन ये रिवर्सिबिलिटी मतलब यदि आप दोबारा से प्रेग्नेंट होना चाहते हैं और इसको नहीं यूज करना चाहते वो बहुत ही पुअर है, हम कहेंगे नील है। आगे देखिए, it needs to be emphasized that the selection of suitable contraceptive method and its use should always be undertaken in consultation with qualified medical professionals. तो कौन सा मेथड आपको यूज करना है इसको आपको मेडिकल प्रोफेशनल से डिस्कस करना चाहिए। One must also remember that contraceptives are not regular requirement for maintenance of contra maintenance of reproductive health. तो इनकी रेगुलर रिक्वायरमेंट नहीं होती है। In fact they are practised against a natural reproductive event यानी कॉन्सेप्शन या प्रेगनेंसी। तो इसको क्यों यूज किया जाता है? सिर्फ प्रेगनेंसी को रोकने के लिए। नेचुरल बॉडी का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको सिर्फ कॉन्सेप्शन या फिर प्रेगनेंसी को रोकने के लिए यूज किया जाता है। One is forced to use these methods either to prevent pregnancy और to delay space pregnancy due to personal reasons. तो पर्सनल चॉइस होती है कि वो प्रेगनेंसी को रोकना चाहता है या कोई बच्चों के बीच में गैप देना चाहता है तो उस दौरान उसको यूज करना चाहिए। No doubt wide spread use of these methods have a significant role in checking uncontrolled growth of population. तो इसको काफ़ी यूज कर होने लगा है पॉपुलेशन की अनकंट्रोल्ड ग्रोथ को देखते हुए। However their Their possible ill effects like nausea, abdominal pain, breakthrough bleeding, irregular menstrual bleeding और even breast cancer, though not very significant, should not be totally ignored. तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं जो आपको पता होने चाहिए। नोजिया है, एब्डोमिनल पेन है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, इरेगुलर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होती है, इसके साथ साथ ब्रेस्ट कैंसर तक भी होने के चांसेस होते हैं। तो ये भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में we will study about medical termination of pregnancy यानी एमटीपी।